नमस्ते रीजिनल फ्लेवर्स में आपका स्वागत है अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिलकुल मत भूलिए ऐसे तो हल्वा सबको बहुत पसंद होता है पर मैंने सोचा क्यों न ऐसा एक हल्वा बनाया जाए जिसे व ले हुए आलू और इन्हें घिस लेंगे आप इन्हें मैश करके भी प्रयोग कर सकते हैं बस इसमें कोई बड़े बड़े टुकड़े नहीं होने चाहिए और ये देखिए अब हमने सारे आलू को घिस लिया है इसके बाद हम लेंगे एक कड़ाई और कड़ाई में चार से पाँच टेबिल स्पून देशी घी ये मैंने वनफूर्थ कप वाला मेजरिंग कप लिया है और इसमें से थोड़ा घी मैंने बचा लिया है अब घी को हम अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे और घी के गर्म होने पर हम इसमें डाल देंगे छे काजु और छे बादाम और इन्हे सुनहरा और कुरकुरा होने तक फुन लेंगे अब काजू और बादाम फुन चुके हैं इसे हम कड़ाई से निकाल लेंगे और इन्हें कड़ाई से निकालने के बाद हम इसमें डालेंगे 8 से 10 किश्मिश किश्मिश को हमें कडाई में छोड़ना नहीं है जैसे ही ये फूलने लगे इसे हमें कडाई से निकाल लेना है अब किश्मिश भी हो चुकी है इसे हम कडाई से निकाल देंगे और कडाई में डालेंगे गिसे हुए आलू आलू को कड़ाई में डालने के बाद हम इसे तब तक भुनेंगे जब तक ये घी छोड़ने ना लगे अब हम आलू को घी के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे धीमी आज पर भुनेंगे अब हमने आलू को घी के साथ अच्छी तरह से मिला लिया है और अब हम इसे भुनने देंगे अब आलू अच्छी तरह से भुन चुका है और इसने घी छोड़ दिया है धीमी आज पर इसे भुनने में मुझे लगबग 5 मिनट लगे हैं आलो के अच्छी तरह से भुनने के बाद हम इसमें डाल देंगे आठ से दस इलाइची की दाने निकाल कर उसे कूट कर इलाइची पाउडर और आधा कप चीनी और चीनी डाल कर हम इसे आलो के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक चीनी इसमें अच्छी तरह से गुल न जाए यानि की चीनी इसमें करमलाइस हो जानी चाहिए जब चीनी इसमें अच्छी तरह से गुल जाएगी तो हमारे हलवे का कलर बदल जाएगा और हलवे का रंग सुनेहरा हो जाएगा हलवे के अच्छी तरह से पकने के बार जो ड्राइफ फ्रूट्स हमने फ्राई करके रखे थे उसे हलवे में डाल देंगे और इसे डाल कर हम हलवे के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे अब हमारा आलू का हलवा बन कर तयार है अब हम इसे सर्फ करेंगे और इसका आनन्द लेंगे अगर रेश्पी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिलकुल मत भूलिए ताकि फ्यूचर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए अपना और अपने परिवार का ध्यान रखे आपसे मिलते हैं हम अगली वीडियो में